आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी डिलीशियस Chole recipe. और सबसे ख़ास बात यह है कि ये छोले हम बिना तेल और बिना लहसुन प्याज के बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। छोले बनाने के लिए मैं टमाटर का इस्तेमाल करूँगी। तो सबसे पहले मैं टमाटर को भून लेती हूँ। तो यहाँ टमाटर को मैंने अच्छे तरीके से धो लिया है और धोने के बाद इनके ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल लगाया है और इन्हें भूनने के लिए रख दिया है। ऑयल लगाने से क्या होता है कि टमाटर की स्किन जो है वो इजीली निकल जाती है। अब टमाटर को घुमा घुमा कर अच्छा डार्क होने तक आपको इस तरीके से भून लेना है। वैसे तो नॉर्मली जब हम छोले बनाते हैं तो तेल में टमाटर को डालकर, चाहे कट करके डालें चाहे प्यूरी बनाकर डालें, तेल में डालने के बाद अच्छे से भूनते हैं और तब छोले बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बिना तेल के छोले बना रहे हैं तो इस तरीके से पहले टमाटर को हमें भून लेना है, फिर इन्हें छोलों में इस्तेमाल करना है। टमाटर हमने भून के तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हल्का सा ठंडा करने के बाद आप इस तरीके से इनका छिलका हटा दें। हमने जो टमाटर थे उन्हें हल्का सा ऑयल लगाकर भूना था, इस वजह से स्किन जो है वो बहुत ही आसानी से निकल रही है। तीनों ही टमाटर हमने छील लिए हैं। अब आपको क्या करना है, टमाटर के ऊपर का आई वाला जो हिस्सा है इसे आपको कट करके निकाल देना है और टमाटर को अलग बर्तन में रख लेना है। और अब ये जो टमाटर हैं इन्हें इस तरीके से रफली कट कर लें। तो जो टमाटर हैं इन्हें मैंने रफली कट कर लिया है। अब मैं इन्हें मैश करूँगी। तो मैंने यहाँ एक मैशर लिया है और मैशर की सहायता से मैं इन्हें इस तरीके से मैश कर लूँगी। दरदरा सा हमें इनका पेस्ट तैयार कर लेना है। अगर आप इस तरह मैश नहीं करना चाहते तो मिक्सी के जार में डालकर इन्हें दरदरा सा पीस लें। बस ध्यान रखें हल्का सा दरदरा सा रखेंगे, हम इन्हें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। तो ये देखिए मैंने जो टमाटर है इन्हें अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। तो इसका इस्तेमाल हम छोलों के लिए करेंगे। ये मैंने लिए हैं काबुली चने यानी कि छोले। ये साढ़े तीन सौ ग्राम चने हैं। इन्हें अच्छी तरह चार पांच बार धोकर पानी में भिगो दिया था सात घंटे के लिए और फिर मैंने इनका पानी निकाल दिया है। ये अच्छी तरह फूल चुके हैं। ये भीगे हुए छोले हैं, मैंने इनका पानी हटा दिया है और अब ये मैंने एक कुकर लिया है और छोले मैं इस कुकर में डाल रही हूँ। और अब जो हमने टमाटर की प्यूरे तैयार की है ना, भुने हुए टमाटर की, वो हम इसमें डाल देंगे। ये हमने टमाटर डाल दिए और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर पानी डाल देते हैं, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। जितने छोले हैं ना उससे बस हम एक इंच के करीब ऊपर तक पानी रखेंगे। अब हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है नमक। तो यहाँ पर इसमें जा रहा है एक चम्मच भर के नमक और नमक को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। और बस अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और ये जो छोले हैं इन्हें उबाल लेंगे। तो ढक्कन लगा देते हैं हम और इसमें मैं पाँच से छः सीटी लगाऊंगी मीडियम फ्लेम पर।
और फिर प्रेशर ख़त्म होने के बाद हमें इस कुकर को ओपन करना है। तो इसे हम गैस पे रख देते हैं। और अब हम ये छोलों के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर ली है ये छः सात लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च है। टू टेबल स्पून मैंने धनिया लिया है, साबुत धनिया। सारे मसाले आपको साबुत ही लेने हैं। दो तेज़पत्ते लिए हैं। वन टेबल स्पून मैंने जीरा लिया है। दो टुकड़े दालचीनी के लिए हैं। एक चम्मच मैंने सौंफ लिया है। साबुत मसाले हैं ये। और आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया है। अजवाइन थोड़ा ही लेना है। और एक हरी इलायची ली है। चार पांच लौंग है, एक बड़ी काली इलायची है, आठ दस दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं और ये एक छोटा सा टुकड़ा मैंने जायफल का लिया है, बहुत छोटा सा टुकड़ा है। अगर आप ये छोले बनाने के लिए इस तरह साबुत मसाले का इस्तेमाल करेंगे तो छोले बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अब ये जो साबुत मसाले हैं इन्हें पैन में डाल दें और हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लें। बस इन्हें रोस्ट करते समय आप ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम लो रखें। तो ये जो साबुत मसाले हैं मैंने इन्हें पैन में डाल दिया है। अब लो फ्लेम पर इन्हें लगातार चलाते हुए हमें भून लेना है। ये जो मसाले हैं इनका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा भूनेंगे और अच्छी इनसे खुशबू आने लग जाएगी तभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो लगातार चलाते हुए भून लें, बस ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम हाई ना हो। तो लो फ्लेम पर मैंने यहाँ इन्हें रोस्ट कर लिया है, मसालों से अच्छी खुशबू आ रही है और इनका कलर जो है वो हल्का सा चेंज हो गया है, बहुत ज़्यादा डार्क मैंने इन्हें नहीं किया है। तो बस इस स्टेज पर अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और ये जो मसाले हैं इन्हें मैं निकाल लूँगी। अब इन मसालों को आप हल्का सा ठंडा कर लें और जब ये खड़े मसाले ठंडे हो जाएं तो इन्हें मिक्सी के जार में डाल दें। तो यहाँ पर ये मसाले इसमें डाल दिए हैं और अब मैं इसमें कुछ खास चीज़ें और डालूँगी। छोलों के स्वाद को बढ़ाने के लिए इसमें टू टेबल स्पून अनारदाना डाला है, वन स्पून इसमें जा रहा है आमचूर पाउडर, आधा चम्मच इसमें डालें सौंठ पाउडर यानी कि अदरक का पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसमें डालें हींग, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, तीन चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये कलर के लिए डाला है, इससे अच्छा कलर आ जाएगा। अब जार का ढक्कन बंद करें और इसे पीस कर तैयार करें। अब ये देखिए जो छोले हैं उनका मसाला हो चुका है बनकर तैयार। इस मसाले का इस्तेमाल हमें छोलों में करना है। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो आप क्या करना है, इस स्टेज पर इसमें लहसुन डाल देना और थोड़ा सा पानी डाल देना और फिर इसे पीस लेना। तो ये गीला मसाला तैयार हो जाएगा, लहसुन भी इसमें पिस जाएगा, फिर आप उसे इस्तेमाल कर लेना छोलों में। लेकिन मैं यहाँ बिना लहसुन के छोले बना रही हूँ। अब देखिए प्रेशर ख़त्म होने के बाद मैंने कुकर को ओपन किया है, छोले अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं, उबल चुके हैं ये अच्छे से। अब आपको इन छोलों में कोई भी तड़का वगैरह नहीं लगाना है। बस आपको क्या करना है, इस कुकर को रख दें गैस के ऊपर और गैस का फ्लेम कर लें ऑन। और बस अब आपने जो मसाला बनाकर तैयार किया है ना, वो मसाला आप इन छोलों के अंदर डाल दें। तो ये सारा मसाला हम डाल देंगे और अच्छी तरीके से मसाले को इसमें हम मिक्स कर देंगे।
और अभी ये Chole काफ़ी गाढ़े हैं तो इनके लिए एक अभी हमें पानी तैयार करना है जो हम इन छोलों में डालेंगे। देखिए अच्छी तरह मैंने मसाले को मिक्स कर दिया है। कलर देखिए, मसाला डालते ही छोलों का कलर चेंज हो गया है। तो बस अब हम इसके लिए एक पानी तैयार कर लेते हैं। ये मैंने गैस पर दो ग्लास पानी गर्म करने रख दिया है और साथ ही इसमें मैंने दो चम्मच चाय की पत्ती डाल दी है। अब इस पानी में बहुत ही अच्छी तरीके से उबाल आने दें। आप एक बार अपने घर ये Chole ज़रूर बनाइएगा। सच मानिए फ्रेंड्स, ये Chole बहुत ही टेस्टी बनते हैं। नॉर्मली जो आप ऑयल वाले Chole बनाते हैं ना, उनसे भी ज़्यादा टेस्टी ये बिना ऑयल वाले Chole बनते हैं। अब यहाँ पर इस पानी में उबाल आ चुका है तो एक उबाल आने के बाद आप गैस का फ्लेम लो कर दें और लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसे और पकने दें। अब ये पानी तैयार हो गया है तो मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब देखिए ये जो Chole हैं इनमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा, और साथ ही जो चाय की पत्ती का पानी हमने तैयार किया है वो हम इसमें छान कर डाल देंगे। और ये देखिए जैसे ही बेकिंग सोडा और चाय की पत्ती का पानी मिला है, क्या रिएक्शन हुआ है, एकदम झाग बन गए हैं। तो बस अब मैंने इस स्टेज पर गैस का फ्लेम मीडियम किया हुआ है। लगभग दो तीन मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से पकाएंगे, झाग को कम होने देंगे, सेटल होने देंगे।
अब आप गैस का फ्लेम लो कर दें और धीमी धीमी आंच पर इन छोलों को 20 मिनट के लिए पकने दें। हमने जो इसमें मसाले डाले थे उन्हें तेल में नहीं भूना है, ऐसे ही डाले हैं, तो मसालों का गड़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ फ्लेम मैंने लो कर दिया है और ये जो कुकर है इसे आधा सा ढक देंगे और आधा ओपन रहने देंगे। इस तरह 20 मिनट के लिए आप इन छोलों को पकने दें। बीच-बीच में एक दो बार आप इस तरीके से इन्हें चला दें। इन छोलों का धीमी धीमी आंच पर गड़ना यानी कि पकना बहुत ही ज़रूरी है। जब Chole धीमी धीमी आंच पर पकेंगे तो मसाले भी इसमें अच्छी तरीके से पक जाएंगे और जो Chole हैं उनका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर इन छोलों को पकते हुए 20 मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक के लच्छे और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ दो तीन हरी मिर्च इस तरह लंबाई में कटी हुई। इन्हें मिक्स कर देंगे और फिर से पाँच मिनट के लिए छोलों को पका लेंगे। तो गैस का फ्लेम आपको लो ही रखना है। अब ये देखिए जो Chole हैं उनका कलर देखिए कितना शानदार आया है, है ना, बहुत ही लाजवाब, और छोलों से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखिए जो छोलों की ग्रेवी है ना एकदम परफेक्ट है, गाढ़ी गाढ़ी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी और साथ ही इसमें जा रहा है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बस गैस का फ्लेम आपको ऑफ कर देना है और ये हरा धनिया और कसूरी मेथी को इसमें मिक्स कर देना है। अब सुपर टेस्टी Chole हो चुके हैं तैयार। तो बस इन्हें आप गर्मा गर्म सर्व करें। अब इन छोलों को आप पूरी, पराठे, चपाती, कुलचा, भटूरे किसी के भी साथ खा सकते हैं। अगर आपको ये बिना तेल के सुपर टेस्टी Chole पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और ऑल पर क्लिक करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।